हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। आप लोग ज़रूर टेस्ट सीरीज़ लगा रहे होंगे और ध्यान रखिए, टेस्ट सीरीज़ अगर आप लगा रहे हो तो आप सिली मिस्टेक को अवॉइड करने की कोशिश करें, क्योंकि सिली मिस्टेक बहुत ज़्यादा पेनफुल होता है। तो कोशिश करें कि कम से कम सिली मिस्टेक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज देखेंगे अगस्त पार्ट थर्ड, जिसमें मैंने पूरे मैगजीन को कवर किया है। मेरा सोर्स है the Hindu, P I B Insight I S current affair magazine. Part one और पार्ट टू के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। उसके अलावा June दो हज़ार उन्नीस से लेकर फरवरी दो हज़ार बीस के important current affairs monthly magazine को कवर करते हुए वीडियो के फॉर्म में अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ पर ज़रूर जाइए और देखिए। और Economics सीरीज़ और हिस्ट्री सीरीज़ के भी लिंक आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं August दो हज़ार बीस के current affairs में क्या है कंटेंट्स। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कृषि में, फिर देखेंगे आर्ट एंड कल्चर में Ladakh, Meghalaya, Israel U A E agreement, anti defection law, draft defence production export promotion policy दो हज़ार बीस और बहुत कुछ। उसके अलावा इंटरनेशनल नेशनल अवार्ड जो कि पी सी एस वगैरह एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। Expected questions multiple choice questions के फॉर्म में सारे गवर्नमेंट एग्जाम में आते हैं और वन लाइनर जो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें और लास्ट में एक क्वेश्चन ऑफ the month है जिसका आंसर ज़रूर दें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Krishi Megh cloud infrastructure and services. अभी हाल में कृषि में काफ़ी न्यूज़ में था क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो प्लान कर रही है कृषि मेघ बनाने का। Recently union minister of agriculture ने स्टार्ट किया है Krishi Megh in collaboration of which organisation. तो उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है आई सी ए आर यानी Indian Council of Agriculture and Research. ठीक है, कृषि मेघ क्या है पहले वो समझ लेते हैं। Krishi Megh actually data recovery centre है। ठीक है, Krishi Megh is a data recovery centre जिसमें डीप लर्निंग बेस्ड एप्लीकेशन की बात की जा रही है। तो आपने देखा यहाँ पे डीप लर्निंग एप्लीकेशन की बात की जा रही है, तो ये actually national agriculture higher education project के अंतर्गत बनाया गया है। यूपीएससी एग्जाम में क्वेश्चन स्टेटमेंट के फॉर्म में आते हैं, तो ऐसे में आपको किसी भी चीज़ के बारे में डीप नॉलेज होना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पूछ रहा है कि ये जो प्रोग्राम है वो किसके अंडर सेटअप किया जा रहा है। तो याद रखिएगा N A H E P यानी national agriculture higher education project के अंदर सेटअप किया जा रहा है। इसका बेनिफिट क्या है, ये क्यों सेटअप किया जा रहा है, तो ये फार्मर और पॉलिसी मेकर को इंफॉर्मेशन देगा, एग्रीकल्चर के लेटेस्ट अपडेट करवाएगा। तो ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। तो आगे देखते हैं।
इसके बेनिफिट क्या होंगे? सबसे पहले तो इसमें बहुत सारे डेटा इन्फॉर्मेशन होंगे जिससे इमेज को प्रॉपरली एनालाइज किया जा सकता है। किसी भी अगर एग्रीकल्चर फार्म में कोई प्रॉब्लम हो रही है या कोई भी इश्यू हो रहा है तो उसको अच्छे से एनालाइज किया जा सकता है क्योंकि इसमें क्लियर इमेज आएगा। दूसरा जो होगा कि disease identification of livestock, यानी कि अगर कोई भी कैटल या किसको कोई प्रॉपर पार्टिकुलर डिजीज़ फैल रहा है या ऐसा कुछ हो रहा है तो इसको इस मेथड से प्रॉपरली इस डेटा रिकवरी सेंटर के इंफॉर्मेशन गैदरिंग मेथड से जान सकते हैं। तो ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। Krishi Megh data centre is funded by the government of India and World Bank. ठीक है, तो इसे कौन फंड कर रहा है कृषि मेघ डेटा सेंटर को? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और वर्ल्ड बैंक। और ये कहाँ पे बन रहा है? ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जनरल एग्जाम में भी आएगा कि कृषि मेघ जो सेटअप हो रहा है वो कहाँ सेटअप हो रहा है। तो वो हो रहा है National Academy of Agriculture and Reform Management, Hyderabad. ठीक है, तो याद रखिएगा वो सेटअप हो रहा है हैदराबाद में। डेटा रिकवरी सेंटर क्या होता है? ये एक्चुअली एक कॉन्सेप्ट है डेटा सेंटर वर्चुअलाइजेशन का। डेटा सेंटर वर्चुअलाइजेशन जो है वो क्लाउड कंप्यूटिंग का पार्ट है। क्लाउड कंप्यूटिंग हम लोग सभी लोग जानते हैं। क्लाउड कंप्यूटिंग का मतलब होता है इंटरनेट कंप्यूटिंग, यानी कि हमारे जो भी सर्विसेज है वो इंटरनेट पे आ जाना। जैसे कि आप मोबाइल यूज़ करते हो तो आप बहुत सारे इन्फॉर्मेशन को रखते हो, आप पिक्चर्स क्लिक करते हो, पिक्चर्स होते हैं। उसके अलावा आपके पास कंप्यूटर है, कंप्यूटर में भी बहुत सारे फाइल्स हैं आपके, तो सभी कुछ आपके गूगल क्लाउड में स्टोर हो जाते हैं। इसका फ़ायदा ये होता है कि आप किसी भी जगह हो, वर्ल्ड के किसी भी कॉर्नर में हो, आप अपने डेटा और अपनी इंफॉर्मेशन को देख सकते हो, उसके उस उस पर उसका यूज़ कर सकते हो। जैसे कि जीमेल अकाउंट, जीमेल अकाउंट क्या है कि आप कहीं भी जाओ, आप साइबर कैफ़े में भी जाते हो तो अपना जीमेल अकाउंट खोल कर इंफॉर्मेशन ऑपरेट कर पाते हो, देख पाते हो, उस पर मेल भेज पाते हो। ये सब पॉसिबल है because of cloud computing और क्लाउड। ठीक है, तो ये जो है ये एक्चुअली क्लाउड है। किस चीज़ का क्लाउड है? हमारे इंफॉर्मेशन का क्लाउड है, जो इंटरनेट क्लाउड है। ठीक है, वो हमारे किसी सिस्टम पे नहीं है, उसको कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं चाहिए, कोई कंजप्शन नहीं चाहिए, वो इंटरनेट पे सेव्ड है। तो वही है यहाँ पे डेटा रिकवरी सेंटर क्या है, ये जो क्लाउड कंप्यूटिंग होते हैं उसका जो हम ऑपरेट करते हैं उसका भी एक पार्टिकुलर डेटा सेंटर होता है, और वही डेटा सेंटर जो कि कृषि मेघ है, यानी कृषि से रिलेटेड, यानी एग्रीकल्चर से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को एक जगह स्टोर करेगा, वो बन रहा है डेटा सेंटर। कहाँ बन रहा है? आपने देखा हैदराबाद में बन रहा है। ये एक वर्चुअल डेटा सेंटर बनाया जा रहा है। रियल और वर्चुअल का एग्जाम्पल बहुत ईजी समझ सकते हैं। जैसे कि हम कोई भी ड्रामा देखते हैं थिएटर में तो वो रियल है, लेकिन वही ड्रामा अगर हम टीवी पे देखते हैं तो वो वर्चुअल है। तो यहाँ पे जो डेटा सेव हो रहा है वो डेटा वर्चुअल में सेव हो रहा है, जो हमें रियली सेव कहाँ हो रहा है हमें नहीं पता, लेकिन वर्चुअली सेव हो रहा है वो। और वो डेटा सेंटर बनाया जा रहा है National Academy of Agriculture and Management in Hyderabad. और वहाँ पे कोई पार्टिकुलरली कोई एरिया नहीं लिया जाएगा, कोई ऐसा नहीं है कि कोई ज़मीन खरीदी जाएगी, ये सारे डेटा जो है वो सेव हो रहे हैं वर्चुअली, ठीक है। और ये जो डेटा सेंटर है वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि इसमें मिलियंस ऑफ डेटा होते हैं। क्लाउड कंप्यूटिंग जो है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट और रिनाउंड टेक्नोलॉजी है और जिसका बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है और बहुत यूज़फुल है ये टेक्नोलॉजी, क्योंकि इसके अंतर्गत आप अपने जितने भी आपके इंफॉर्मेशन सर्विसेज है, जैसे कि आपका मोबाइल, जैसे कि आपका कंप्यूटर, डेटाबेस, सब कुछ एक क्लाउड में आ जाता है और वो सब कुछ सेफ हो जाता है, ठीक है। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने के चांसेस है यूपीएससी में, क्योंकि उसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी में रिसेंट current affairs से क्वेश्चंस आते हैं। एग्जाम्पल ऑफ क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि Amazon E C two Amazon service का है, उसके अलावा फिर एप्पल का आई क्लाउड है, फिर गूगल का है क्लाउड जो अब जनरली हम लोग यूज़ करते हैं। तो इस तरह से क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर के एग्जाम्पल हैं। क्वेश्चंस पे आते हैं, which of the following statement is and are true about cloud computing? One, cloud computing is the use of software only to deliver a service over a network. Two, Google Gmail is an example of cloud computing. One only, two only, both one and two, none. तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर है Google Gmail is an example of cloud computing. आप बोलोगे कि ये पहला स्टेटमेंट कैसे गलत हो गया, तो याद रखिए cloud computing is the use of both software and hardware services. और यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, cloud computing is the use of software only, तो सॉफ्टवेयर नहीं, इसमें हार्डवेयर भी यूज़ किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following is not correct? One, Chakma Manipur, two, Tamil Nadu Kota, three, Balti Ladakh. देखिए यहाँ पे एक पार्टिकुलरली लोकेशन दिया हुआ है और उसके ट्राइब्स दिए हुए हैं, जैसे कि मणिपुर का ट्राइब है चकमा, तमिलनाडु का ट्राइब है कोटा और लद्दाख का ट्राइब है Balti. B two and three only, C one and two only, D three only.
जी हाँ, इसका आंसर है वन ओनली, क्योंकि तमिलनाडु का ट्राइब है कोटा, ये बिल्कुल सही है। और बाल्टी ट्राइब जो है वो लद्दाख का ट्राइब है, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन चकमा जो है वो मणिपुर का नहीं, मिजोरम का ट्राइब है। ठीक है, तो क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में कि कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं ये पार्टिकुलर ट्राइब। चलिए देखते हैं question, which of the following statement is and are true about Ladakh. One, Ladakh is a desert in the mountain in eastern part of Jammu and Kashmir. Two, Kashmir Saga was festival of Ladakh. A one only, B two only, C both one and two, D neither one nor two. Ladakh is the desert in the mountain in eastern part of Jammu and Kashmir, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और दूसरा स्टेटमेंट है Kesar Saga was festival of Ladakh, तो ये स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, इसलिए आंसर होगा यहाँ पे वन ओनली। अब ये गलत क्यों है? क्योंकि केसर सागा जो है वो एक नेशनल इपिक है लद्दाख का, जो कि डांस किया जाता है, उस पर परफॉर्म किया जाता है वहाँ के बुद्धिस्ट और मुस्लिम्स के द्वारा। ठीक है, तो केसर सागा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये क्या है, वहाँ का इपिक है। लद्दाख के बारे में जानते हैं। Ladakh is the only U T under six schedule. ठीक है, और लद्दाख में बहुत सारे ट्राइब है, वो ट्राइब अभी इम्पोर्टेंट है एग्जाम पर्पज से, तो देखते हैं। बाल्टी, बेरा, बोटो, बोकबा, चंकपा, गारा, मोनो, पुरिगप्पा। चलिए लद्दाख की फेस्टिवल्स देख लेते हैं। लोसार एक बहुत इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जो लद्दाख में मनाया जाता है, वो न्यू ईयर के टाइम में मनाया जाता है। उसके अलावा साका दवा फेस्टिवल जो बुद्धिस्ट फेस्टिवल है, सिंधु दर्शन फेस्टिवल जो कि एग्जिस्टेंस ऑफ इंदूस नदी पे मनाया जाता है। तो ये तीनों फेस्टिवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा भी फेस्टिवल है, लेकिन आप नाम से पहचान पाइएगा कि ये लद्दाख का फेस्टिवल है। ये तीनों का नाम थोड़ा यूनिक था तो मैंने यहाँ पर डाला है। Losar welcoming new year, Saka Dawa festival Buddhist festival, Sindhu Darshan celebrating the existence of Indu नदी। देखते हैं next question, R O R O is the first only privately owned train service of Indian Railways has started in which zone. अभी हाल में आर ओ आर ओ एक पहला प्राइवेटली ट्रेन सर्विस स्टार्ट किया गया है किस रेलवे के द्वारा, किस रेलवे जोन के द्वारा? तो आंसर है इसका साउथ वेस्टर्न जोन के द्वारा स्टार्ट किया गया है।
ये जो R O R O service है यानी roll off and roll on services, जिसमें जो भी गुड्स होते हैं, जो भी प्रोडक्शन होते हैं वो डायरेक्टली लैंड किए जाते हैं। R O R O services जो है वो स्टार्ट किया गया है कर्नाटका के नेलमंगाला और महाराष्ट्र के बेले रीजन में। ठीक है, तो याद रखिएगा R O R O service start किया गया कर्नाटका के नेलम नेलमंगाला और महाराष्ट्र के बाले रीजन में। Pokali was in news is a festival of harvesting जो कि केरला में होता है, या फिर फोक आर्ट है केरला का, एक वैरायटी ऑफ राइस है, या फिर फोक डांस है केरला का। क्या है पोकाली? तो पोकाली जो है वो एक वैरायटी है राइस का जो कि कोस्टल स्टेट ऑफ केरला में होता है। ये काफ़ी न्यूज़ में था क्योंकि ये सॉल्ट रेसिस्टेंस है, यानी कि उसमें सॉल्ट की मात्रा कम है और ये हेल्थ के लिए अच्छा है ये राइस। ठीक है, तो इसलिए काफ़ी न्यूज़ में था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Recently mega lab to boost COVID nineteen testing is started with which organisation? One I C M R, two C S I R, three Serum Institute of Management, fourth Bharat Biotech. Government start की है mega lab to improve the accuracy of testing, यानी जो टेस्टिंग की जा रही है उसकी एक्यूरेसी को इम्प्रूव करना है। कैसे इम्प्रूव करेगी? तो एक लार्ज मशीन सेटअप की जा रही है जो कि डिटेक्ट करेगा प्रेजेंस ऑफ वायरस को, और कहाँ डिटेक्ट करेगा? तो वो डिटेक्ट करेगा जीनोम सीक्वेंसिंग मेथड से। अब ये क्या होता है, जैसे कि आपको पता है कि हमारे जो डी एन ए में होते हैं उसमें बहुत सारे जीन्स होते हैं और इस जीन्स में ये वायरस आ जाते हैं। तो यहाँ पे वो ट्रैक ट्रेस करेगा कि ये वायरस जो है वो आया कैसे और कहाँ से आया है, ताकि एक एक्यूरेट डेटा मिल पाए। ठीक है, तो ये इम्पॉर्टेंट है। अभी तक हम लोग इस्तेमाल कर रहे थे R T P C R technology, जिसमें भी हम लोग जीनोम सीक्वेंसिंग मेथड का इस्तेमाल करते थे। ये जो है ये थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि ये ये बता पाएगा कि इवोल्यूशनरी हिस्ट्री ऑफ वायरस भी बता पाएगा, यानी कि ये वायरस आया कहाँ से है ये अच्छे से ये बता पाएगा ये टेक्नोलॉजी। नेक्स्ट देखते हैं question, union government in budget two thousand twenty twenty one allocate rupees three point three seven lakh crore as the defence budget. ठीक है, which is the hike of how much percent from the previous year two thousand nineteen twenty. It means that we all know that government is spending more on defense sector. Exam purpose के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि हमारा डिफेंस बजट क्या है, तो वो है three point three seven lakh crore. ठीक है, और ये जो डिफेंस बजट है वो टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी से ट्वेंटी ट्वेंटी वन में बढ़ाया गया है। वो कितना बढ़ाया गया है ये पूछा जा रहा है। A two point eight, B four point eight, C five point eight, D six point eight.
इस तरह के क्लोज ऑप्शंस जनरली आते हैं, तो इसका आंसर होगा C five point eight percent. ठीक है, और इसका सोर्स है इकोनॉमिक टाइम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following statement is and are correct? One, India is the second largest military spender of the world. Two, India is the fifth largest economy of the world. A one only, B two only, C both one and two, D neither one not two. चलिए आंसर पे आते हैं। इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है टू ओनली, क्योंकि India largest fifth largest economy of the world तो है, लेकिन इंडिया जो है वो second largest military spender of the world नहीं है, India third largest military spender of the world है। अभी हाल में draft defence production export promotion policy दो हज़ार बीस आई है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम प्रोस्पेक्ट से, तो उसको देखते हैं। इसके अंतर्गत बोला गया है कि दो हज़ार पच्चीस तक इंडिया को सेल्फ रिलायंट तो बनना ही है, ताकि इंडिया को सेल्फ रिलायंट तो बनना ही है, उसके साथ साथ हमें एक्सपोर्ट भी करना है डिफेंस गुड्स में। और ये प्रोग्राम जो है, ये जो पूरा प्लान है वो दो हज़ार पच्चीस तक का प्लान बनाया गया है। इसके अंतर्गत हमें thirty five thousand crore rupees generate करने हैं एक्सपोर्ट के माध्यम से। ठीक है, और हम लोग किस आइटम में एक्सपोर्ट करने की बात कर रहे हैं? हम लोग aero space and defence goods के बारे में डिस्कस करें कि इसमें हम लोग जो है एक्सपोर्ट बढ़ा सकते हैं। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि India make in India initiative पे चल रहा है और हम लोग डोमेस्टिक मैन्युफैक्चर को भी प्रमोट कर रहे हैं। ठीक है, तो इसमें याद रखिएगा कि हम लोग जो है डोमेस्टिक प्रोक्योरमेंट बढ़ाने की बात चल रही है और उसका एक्सपेंडिचर भी हम लोग बढ़ा रहे हैं, डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रमोट कर रहे हैं। तो ये कब तक कर रहे हैं? तो टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव तक का हमारा ये प्लान है पूरा। चलिए देखते हैं इसी से रिलेटेड एक और न्यूज़ था, what is the negative import list for defence announce recently. अभी हाल में राजनाथ सिंह जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने अनाउंस किया कि सौ आइटम्स जो है वो इंडिया एक्सपोर्ट नहीं करेगा बाहरी कंट्री से, इंडिया डोमेस्टिक मैन्युफैक्चर करेगा, क्योंकि इंडिया मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत खुद बनाएगा और डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को प्रमोट करेगा। डोमेस्टिक मैन्युफैक्चर में प्राइवेट सेक्टर प्लेयर्स को भी इंगेज किया जाएगा और पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर दोनों मिलकर काम करेंगे। आर्म फोर्सेस यानी कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में जो भी आइटम्स की आवश्यकता होती है, इक्विपमेंट की ज़रूरत होती है, वो फुलफिल किया जाएगा। ठीक है, तो कितने आइटम्स को रखे गए हैं? एक सौ एक आइटम्स को। और ये जो आइटम्स बैन किए गए हैं इंपोर्ट के लिए, वो कब तक के लिए बैन किए गए हैं, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से। तो एक सौ एक वेपन सिस्टम Is progressively ban from December two thousand twenty से लेकर दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव तक बैन किया गया है। अब इंपॉर्टेंट है कौन कौन सा आइटम बैन किया गया है, एग्जाम में आ सकते हैं ऑप्शंस में, तो ध्यान रखें। Ammo, sonar, radar, artillery gun, light combat helicopter, missile destroyer, diesel electric communication satellite. Generally ऐसे क्वेश्चंस नहीं आएंगे कौन कौन से आइटम किए हैं, लेकिन ये आ सकते हैं कि टाइम पीरियड कब तक के लिए बैन किया गया है, तो दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी से लेकर दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव तक बैन किया गया है, ठीक है। और ये जो डोमेस्टिक कॉन्ट्रैक्ट है, वो जो डोमेस्टिक कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स के द्वारा, वो सिक्स टू सेवन ईयर्स के लिए किया जा रहा है। क्यों हमने ये स्टेप लिया है? क्योंकि इंडिया जो है वो सेकेंड लार्जेस्ट इंपोर्टर है। Two thousand fourteen to two thousand nineteen के बीच में इंडिया जो है वो सबसे ज़्यादा इंपोर्ट किया है। India is the second largest importer from two thousand fourteen and nineteen according to SIPRI. SIPRI क्या है? Stockholm International Peace Research Institute, ठीक है, उसने रिलीज किया ये report. Six day war of nineteen sixty seven held between which country? One Israel, two Egypt, three Syria, four Jordan. A one and two, B one three four, C one two and four, D one and two three four. ये किसके बीच में हुआ था? Six day war of nineteen sixty seven. ये जो हुआ था वो इसराइल और इजिप्ट, सीरिया, जॉर्डन, ये तीनों कंट्री के साथ हुआ था इसराइल की लड़ाई नाइनटीन सिक्सटी सेवन में, जिसको सिक्स डे वार के नाम से जाना जाता है। इसराइल और यू ए ई अभी काफ़ी न्यूज़ में था क्योंकि वहाँ पे एक एग्रीमेंट साइन हुआ है और ये एग्रीमेंट काफ़ी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये पीस एग्रीमेंट है। जनरली क्या हुआ था, जब इसराइल बना था तभी से अरब कंट्रीज़ और इसराइल के बीच में रिलेशन अच्छे नहीं रहे हैं, तो ये इवेंट काफ़ी हिस्टोरिकल इवेंट है। यू ए ई और इसराइल का जो एग्रीमेंट है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट एग्रीमेंट है। इवन अभी हाल में डोनाल्ड ट्रंप को इससे रिलेटेड पीस प्राइज़ भी देने की बात चल रही है। इसराइल और यू ए ई का लोकेशन जो कि एग्जाम पर्पज से बहुत इंपॉर्टेंट है, मिडिल ईस्ट, तो याद रखिएगा सबसे पहले इसराइल यहाँ पे है, उससे उसके नीचे है इजिप्ट और इसराइल के बगल में है सीरिया, लेबनान, इराक, जॉर्डन, ठीक है, और यू ए ई यहाँ पर है। तो ये इसराइल और यू ए ई के बीच में अभी हाल में एग्रीमेंट हुआ है। ये जो वार है वो काफ़ी पुराना है हिस्ट्री। सबसे पहले नाइनटीन फोर्टी एट में इसराइल और इजिप्ट के बीच में वॉर हुआ था। ठीक है, नाइनटीन फोर्टी एट के बाद नाइनटीन सिक्सटी सेवन में हम लोग देखते हैं कि इजिप्ट, सीरिया, जॉर्डन सब कंट्रीज़ मिलकर वार करते हैं इसराइल पे। ठीक है, जो कि काफ़ी रिनाउंड है, जिसको सिक्स डे वॉर कहा जाता है। और फिर पैलेस्टीन और इसराइल के बीच में वॉर होता है और वेस्ट बैंक जो इम्पोर्टेंट लोकेशन है उसको इसराइल ले लेता है। तो इस तरह से ये मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ काफ़ी न्यूज़ में रहते हैं। Recently U A E Israel has sign an agreement is called one West Bank Accord, two Abraham Accord, three Trump Accord, four Jerusalem Accord. तो इस अकॉर्ड को क्या नाम दिया गया है? यू ए ई इसराइल के अकॉर्ड को नाम दिया गया है अब्राहम अकॉर्ड। तो answer is two, Abraham Accord. Next question पे आते हैं। According to new national electronic policy, which of the following electronic companies is eligible for incentive? ठीक है, क्योंकि अभी हम लोग आत्मनिर्भर भारत की तरफ मूव कर रहे हैं और डोमेस्टिक इकॉनमी पे फोकस किए हुए हैं, तो इसी रिलेटेड में हमने अभी नेशनल इलेक्ट्रॉनिक पॉलिसी बनाई है अप्रैल मंथ में। उसके अंतर्गत कौन कौन सी कंपनी है जो कि इंसेंटिव पा सकती है? One Indian companies, two have a registered unit in India, three any multinational companies. तो इस तरह के क्वेश्चन में आपको अच्छे से पता है कि अभी क्या चल रहा है। अभी आत्मनिर्भर भारत चल स्कीम चल रहा है। जो ऑप्शन है मल्टीनेशनल कंपनीज, ये तो गलत हो जाएगा। तो जब थ्री ऑप्शन गलत हो जाएगा तो आपका सी गलत हो जाएगा और डी भी गलत हो जाएगा। आपके पास ऑप्शन बचता है A and B, one and two, one only. तो उसको देखते हैं, तो one and two is the right answer. ठीक है, तो ये दिया जाएगा किसी भी इंडियन कंपनी को और have a registered unit in India. Next question पे आते हैं। Recently which particularly vulnerable tribe of Andaman and Nicobar affected from COVID nineteen? A Onges, B Jarawas, C Sofians, D Great Andamanese. तो answer is D Great Andamanese COVID nineteen से अफेक्टेड हैं। ये सारे ट्राइब्स जो हैं वो पार्टिकुलरली वनरेबल ट्राइब हैं। कहाँ के? अंडमान एंड निकोबार के। पार्टिकुलरली वनरेबल ट्राइब्स क्या होते हैं? जो ट्राइबल कम्युनिटी के बैकवर्ड जो कम्युनिटी होती है उनको पार्टिकुलरली वनरेबल ट्राइब की कैटेगरी में डाला गया है। इसमें उनके पॉपुलेशन काफ़ी स्मॉल होते हैं, वो फिजिकली आइसोलेटेड होते हैं। टोटल पार्टिकुलरली वनरेबल ट्राइब है वो कितने हैं? सेवेंटी फाइव हैं। और ये जो seventy five particularly vulnerable tribe है उसमें से सबसे ज़्यादा उड़ीसा स्टेट में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Chunauti programme was in news is related to one real data monitoring of agriculture supply chain, two startup and software product with special focus on the tier two town, three space satellite development programme of ISRO, four COVID relief package to construction worker. इस तरह के क्वेश्चन यूपीएससी एग्जाम में आते हैं। तो जो चुनौती प्रोग्राम काफ़ी न्यूज़ में था, तो वो किससे रिलेटेड है? तो answer is two, it is related to startup and software product with special focus on the tier two town. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये इन्वायरमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, देखते हैं। Which of the following statement is correct about traffic? The wild life trade traffic monitoring organisation. One, it is an non governmental organisation working on the trade of wildlife animal. Two, it is founded in nineteen seventy six, alliance with Wildlife World Wildlife Fund. A one only, B two only, C both one and two, D none. इसका आंसर आप ज़रूर दिए होंगे, तो चलिए आंसर पे आते हैं। इसका आंसर होगा B two only, it is founded in nineteen seventy six और ये अलायंस है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। देखिए ये जो ट्रैफिक मॉनिटरिंग ऑर्गेनाइजेशन है वो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन बॉडी तो है, ये बिल्कुल सही है, लेकिन ये जो ट्रेड करता है वो वाइल्ड लाइफ एनिमल के साथ साथ बायोडाइवर्सिटी में भी ट्रेड करता है, इसलिए यहाँ पे स्टेटमेंट वन गलत हो गया। अगर ये स्टेटमेंट होता ना, it is an non governmental organisation working on the trade of wild life animal and biodiversity, तो ये सही होता। ठीक है, तो याद रखिएगा। और अभी हाल में ट्रैफिक ने एक रिपोर्ट रिलीज़ की है इलीगल ट्रेडिंग ऑफ लियोपार्ड पे। तो क्वेश्चन आ सकता है कि illegal trading of wild life report किस एनिमल पे फोकस करके रिलीज़ की गई है, तो वो है लियोपार्ड। तो चलिए थोड़ा लियोपार्ड के बारे में जानते हैं। लियोपार्ड का फॉर्मल सेंसस हुआ था टू थाउजेंड फोर्टीन में। इसमें टोटल अभी काउंट किया गया है टोटल लियोपार्ड कितने हैं इंडिया में, तो twelve thousand to fourteen thousand leopard हैं। ठीक है, आई you C N यानी International Union for the Conservation of Nature में क्या है इसका स्टेटस, तो इसका स्टेटस है वल्नरेबल, क्योंकि अभी है इसके अमाउंट तो अच्छे हैं ना, बारह हज़ार से चौदह हज़ार लियोपार्ड है इंडिया में। लियोपार्ड जो है वो इंडिया, एशिया और अफ्रीका में मिलते हैं। इंडिया में बहुत टाइप के लियोपार्ड होते हैं, जैसे स्नो लियोपार्ड, फिर नॉर्मल लियोपार्ड।
आर्मी चीफ मुकुल नवाने ने अभी हाल में एक बुक रिलीज़ की है, वो बुक बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से। उस बुक का नाम है national security challenge young scholar perspective. इस बुक में आर्मी चीफ मुकुल नवाने ने बताया है कि किस तरह से साइबर सिक्योरिटी और नेशनल सिक्योरिटी और बहुत सारे इश्यूज है सिक्योरिटी से रिलेटेड। यहाँ पे उन्होंने ये बुक रिलीज़ किया है tribute tribute to Marshal Manekshaw. अब ये मार्शल मैनिक शो कौन थे? वो एक्चुअली स्ट्रेटजिस्ट थे जिन्होंने इंडिया और पाकिस्तान की जो वार हुई थी नाइनटीन सेवेंटी वन में, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा स्टेप्स लिए थे जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप्स थे इस वार के टाइम में, इसलिए उनकी याद में इस बुक को रिलीज़ किया गया है। इस बुक का नाम है national security challenge young scholar perspective. चलिए नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो कि जनरली एग्जाम्स में आते हैं। इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ किसको दिया गया है? तो ये प्राइज़ दिया गया है डच ऑथर मार्किक लुकास। अब नाम याद रखना इतना टफ नहीं है क्योंकि मारिक नाम तो बहुत ही कॉमन नाम है, मैरी नाम, उसी से बना है मैरिक लुकास। ठीक है, मैरिक लुकास ने बुक लिखी थी, उस बुक का नाम है the discomfort of evening. Rajiv Gandhi Khel Ratna award दिया गया है, पहली बार पांच स्पोर्ट पर्सन को साथ में अवार्ड दिया गया है, तो ये काफ़ी न्यूज़ में है, तो उसको देख लेते हैं। टेबल टेनिस में मिला है मनिका बत्रा को, रेसलिंग में मिला है विनेश फोगट को, क्रिकेट में मिला है रोहित शर्मा को, पारा एथलेटिक्स में मिला है मरियप्पन थंगवेलु को और हॉकी में मिला है रानी रामपाल को। जनरली यूपीएससी में तो स्पोर्ट्स से बहुत ही कम क्वेश्चंस आते हैं, आते ही नहीं है क्वेश्चंस, लेकिन दूसरे जनरल एग्जाम के लिए ये न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वन लाइनर देखते हैं। India's AstroSat telescope has discovered one of the earliest galaxy to have formed. तो इंडिया के एस्ट्रोसैट टेलीस्कोप जो कि फर्स्ट मल्टी वेवलेंथ टेलीस्कोप है जो कि इंडिया का है, और इंडिया ने उस टेलीस्कोप के द्वारा एक सबसे अर्लीस्ट गैलेक्सी फाउंड की है। उस गैलेक्सी का नाम है A U D F zero one. ठीक है, स्मोक टावर काफ़ी न्यूज़ में है, वो क्या है? तो वो है air purifier. Toxic Truth is a report recently release by UNICEF, focus on which pollutant? किस पॉल्यूटेंट पे फोकस किया गया है? तो वो फोकस किया है लेड के द्वारा। यूनिसेफ जो कि हम लोग सभी जानते हैं कि एक एजेंसी है यू एन ओ की, और ये जो यूनिसेफ है वो जनरली चिल्ड्रन वेलफेयर की रिलेटेड काम करती है। तो उसने अभी हाल में एक रिपोर्ट निकाला है जिस रिपोर्ट का नाम है टॉक्सिक ट्रूथ। ये जो रिपोर्ट है उसमें उन्होंने बताया है कि लेड जो है वो काफ़ी हार्मफुल होता है और लेड से क्या होता है कि बच्चों की ब्रेन डेवलपमेंट नहीं हो पाती है और वो ब्रेन को इम्पैक्ट करता है। इवन हाल में मैगी पे बैन लगा दिया गया था क्योंकि उसके भी प्रोडक्ट में लेड पाया गया था और बच्चे मैगी तो बहुत खाते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, हमारे न्यू सी ए जी अपॉइंट किए गए हैं जी सी मुर्मू को। ठीक है, जी सी मुर्मू कौन थे? लेफ्टिनेंट गवर्नर थे जम्मू एंड कश्मीर के। Maximum exploration in Beirut Lebanon is due to release of which gas. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है क्योंकि हम सभी जानते हैं कि बेरियात यानी लेबनान में क्या हुआ था, एक्सप्लोरेशन हुआ था और ये एक्सप्लोरेशन किस गैस को रिलीज़ किया था, तो ये एक्सप्लोरेशन ने रिलीज़ किया था अमोनियम नाइट्रेट गैस को, जिसको N H four N O three gas कहा जाता है। इवन इंडिया में इसको पब्लिक प्लेस पे रखना अलाउ नहीं है, ये गैस बहुत ही हार्मफुल गैस है। ठीक है, तो याद रखिए उस गैस का नाम आएगा एग्जाम में, तो वो है ammonium nitrate N H four N O three. Next one liner में देखते हैं, which ministry has recently received Skoch gold award. तो ये मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर को दिया गया है for the empowerment of tribal communities. ठीक है, स्कॉच गोल्ड अवार्ड कौन सी कंट्री ने महात्मा गांधी के ऑनर पे कॉइन रिलीज किया है? तो वो है यू के। ठीक है, which country has recently plans coin in Mahatma Gandhi honour? U K. Kisan Rail started from Devlali यानी Maharashtra to Danapur Bihar. National handloom day मनाया जाता है सात अगस्त को। Eat out and help out scheme काफ़ी न्यूज़ में था, वो रिलेटेड है यू के से। इसमें क्या होता है कि जो रेस्टोरेंट में जो भी हैं उनको फिफ्टी परसेंट गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है क्योंकि रेस्टोरेंट में जाना लोग बंद कर दिए हैं कोविड नाइन्टीन में, तो उनको के बी कामत कमेटी ने अभी हाल में एक रिपोर्ट रिलीज़ की है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। वो किससे रिलेटेड है? तो स्ट्रेस लोन से रिलेटेड है। स्ट्रेस लोन यानी कि जो भी बैंक में एन पी ए हो जाता है उससे रिलेटेड ये कमेटी बैठाई गई है जिसका नाम है के V Kamath committee. Kavkas twenty is a military exercise between which country? India and Russia. ये काफ़ी न्यूज़ में था क्योंकि कावाकास जो एक्सरसाइज में इंडिया हमेशा पार्टिसिपेट करता था, लेकिन इस बार इंडिया इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, इसलिए ये काफ़ी न्यूज़ में है। ठीक है, और ये होता है इंडिया और रशिया के बीच में। Recently African cheetah has transfer to zoo of India. तो कौन से जू में ट्रांसफ़र किया गया है? तो it is transfer to Mysuru zoo of India.
ठीक है, किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। दो हज़ार सत्रह यूपीएससी एग्जाम में ऑलरेडी क्वेश्चन आया था कि कहाँ से लायन को ट्रांसफ़र किया गया है, तो याद रखिएगा, और कहाँ किया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। Haripath app is related to green corridor along the national highway. तो हरिपथ ऐप रिलीज किया गया है, वो रिलेटेड है ग्रीन कॉरिडोर डेवलपमेंट करना है कहाँ पे, नेशनल हाईवे में। Recently longest river rope way inaugurate किया गया है गुवाहाटी में। Last African countries declared polio free, Nigeria. BeiDou काफ़ी न्यूज़ में है, ये एक नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है, वो किस कंट्री का है, चाइना का है। Bharat air fibre service start किया गया है, Bharat air fibre service start किया गया है किसके द्वारा, बी एस एन एल के द्वारा। मंडरीन एक लैंग्वेज है जो कि चाइना का लैंग्वेज है। Which ministry has started Srijan portal, तो वो है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस स्टार्ट की है ये सृजन पोर्टल, जिसका एम है कि जो वेंडर्स है वो डायरेक्टली जो है वो डायरेक्टली जो डोमेस्टिक वेंडर है वो डायरेक्टली गवर्नमेंट को कांटेक्ट कर सकती है। उसके अलावा स्वास्थ्य पोर्टल काफ़ी न्यूज़ में है, ये मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के द्वारा स्टार्ट किया गया है। तो नाम से लगता है स्वास्थ्य पोर्टल जो स्वास्थ्य से किसी रिलेटेड होगा, तो ऐसा नहीं है, वो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर से रिलेटेड है। आर्कियोलॉजिकल सर्कल डेवलप किया गया है, seven seventh archaeological circle has been developed in Trichy, Raiganj, Rajkot, Jabalpur, Jhansi, Meerut, जो कि अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Which of the following museum is and are converted into mosque by Turkish president? Kariye museum, Hagia Sophia, both one and two, none. Questions of the month, तो इसका जवाब आप ज़रूर देंगे। प्लीज़ वीडियो को पॉज करके इसका आंसर दे कमेंट बॉक्स में, और मुझे ये भी बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, और मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर अभी तक दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें।